Hey guys, कैसे हैं आप सब? स्वागत आपका JAZZY 4 TECH की इस नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉप स्मार्टफोन्स की, जो कि 20 से पच्चीस हज़ार की रेंज में आप खरीद सकते हैं आज की डेट में। और अपकमिंग लॉन्चेस की बात करेंगे जो कि आपको एक महीने के अंदर ही देखने को मिलने वाले हैं इसी प्राइस रेंज में और बहुत ज़्यादा अच्छी स्पेसिफिकेशन के साथ में। तो सारी बात करेंगे इस वीडियो में। अगर आपका डाउट था 20 से पच्चीस हज़ार की रेंज में कौन सा फ़ोन खरीदना चाहिए, तो इस वीडियो को देखने के बाद आपका सारा डाउट क्लियर होने वाला है। फिलहाल इस वीडियो को शुरू करेंगे दोस्तों, लाइक कर दीजिए वीडियो अगर आप अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी आप कर लीजिए। फिलहाल इस वीडियो को शुरू कर देते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो बात कर लेते हैं जो कि अभी प्रेजेंट है मार्केट में 20 से पच्चीस हज़ार रुपये की रेंज में अच्छे फ़ोन्स जो हैं वो उनकी बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो फ़ोन जो मुझे ज़्यादा अच्छा पसंद है, लेकिन फोर जी फ़ोन है वो फाइव जी नहीं है, तो यहाँ पे मैं दोनों ही लेके चलूँगा, फोर जी फाइव जी जो मेरे को अच्छे लग रहे हैं स्पेसिफिकेशंस के तरफ से। मैं ये नहीं देख रहा उसमें कि फोर जी फ़ोन है या फाइव जी, तो आपको बताने वाला हूँ कि स्पेसिफिकेशन के तौर पे आपके लिए कौन सा फ़ोन बढ़िया रहेगा अभी के लिए, अगर आप 20 से पच्चीस हज़ार की रेंज में ढूंढ रहे हैं तो। सबसे पहला फ़ोन है वो है सैमसंग गैलेक्सी एफ सिक्सटी टू। जी हाँ दोस्तों, ये वाला फ़ोन काफ़ी ज़्यादा अच्छे फीचर्स के साथ आता है और बहुत ज़्यादा अमेजिंग फ़ोन है सैमसंग की तरफ से। और फ्लिपकार्ट में चौबीस हज़ार रुपये का प्राइस है इसका, six plus one twenty eight G B का। लेकिन ये आपको आई सी आई सी आई के डिस्काउंट के साथ रेगुलर ऑफर चल रहा है वो अभी तक के लिए, तो ढाई हज़ार रुपये कैशबैक या ऑफर वगैरह है, तो वहाँ पे साढ़े इक्कीस या बाईस हज़ार रुपये के आसपास आपको मिल जाएगा ये वाला फ़ोन। तो यहाँ पे दोस्तों इसके काफ़ी सारे अच्छे फीचर्स है, जैसे सिक्स पॉइंट सेवन इंच की full H D plus super AMOLED display है। यहाँ पे सिक्सटी हर्ट्ज वाले डिस्प्ले है, नाइन्टी हर्ट्ज वगैरह नहीं है। यहाँ पे एंड्रॉयड इलेवन यहाँ पे दिया गया है और आउट ऑफ द बॉक्स मिल जाता है आपको। वन you आई थ्री पॉइंट वन मिल जाता है, नॉक्स सिक्योरिटी भी मिल जाती है जो कि सैमसंग की काफ़ी ज़्यादा फेमस है। साथ ही साथ सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का क्वाड कैमरा है यहाँ पे बैक में और थर्टी टू मेगा पिक्सल का फ्रंट कैमरा है। यहाँ पे Exynos nine two nine eight two five वाला प्रोसेसर मिल जाता है दोस्तों आपको। ये सैमसंग का फ्लैगशिप प्रोसेसर है जो कि एस टेन प्लस वगैरह में आया था कभी, तो काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है, कैपेबल है काफ़ी गेमिंग के लिए, काफ़ी बहुत ज़्यादा अच्छा चल जाएगा आपका फ़ोन। तो यहाँ पे इसमें कोई दिक्कत नहीं आ रही और इस प्राइस में आपको ये प्रोसेसर और ये वाली स्पेक्स मिल रही है तो काफ़ी अच्छी बात है। बस एक ही चीज़ है, ये फाइव जी फ़ोन नहीं है, तो अगर आपका चल जाता है फाइव जी के बगैर काम तो ये वाला फ़ोन डेफिनेटली से आपके लिए एक बहुत ज़्यादा अच्छा ऑप्शन बन सकता है। और यहाँ पे दोस्तों सात हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है पच्चीस वोट की चार्जिंग के साथ। तो सात हज़ार एम एच की बैटरी का बैकअप बहुत ज़्यादा तगड़ा है दोस्तों। मैं भी अपना सैमसंग एम फिफ्टी वन में यूज़ कर रहा हूँ, तो काफ़ी ज़्यादा एक अच्छा आपको बैकअप मिलने वाला है बैटरी का भी। तो बहुत ओवरऑल ऑलराउंडर मैं फ़ोन कहना चाहूँगा इस वाले फ़ोन को। तो दूसरे फ़ोन की बात करें तो यहाँ पे आ जाता है रियलमी का एक्स सेवन। तो यहाँ पे ये वाला जो फ़ोन है बीस हज़ार रुपये प्राइसिंग है इसकी, लेकिन डिस्काउंट के साथ थोड़ा और कम मिल जाता है आपको अठारह उन्नीस हज़ार रुपये का फ्लिपकार्ट पे। यहाँ पे दोस्तों आपको सिक्स पॉइंट फोर थ्री इंचज़ की full H D plus super AMOLED display मिल रही है। यहाँ पे भी आपको सिक्सटी हर्ट्ज वाली डिस्प्ले, कोई नाइन्टी हर्ट्ज या वन ट्वेंटी हर्ट्ज वाली नहीं है। एंड्रॉइड इलेवन मिल जाता है आपको अभी अपडेट के बाद, और फोर्टी एट मेगा पिक्सल का यहाँ पे क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है। सिक्सटीन मेगा पिक्सल का फ्रंट है और यहाँ पे डायमेंसिटी एट हंड्रेड यू वाला फाइव जी प्रोसेसर है। साथ ही साथ यहाँ पे four three one zero M H की बैटरी है।
फिफ्टी वोट की फास्ट चार्जिंग के साथ। तो काफ़ी देखा जाए अगर बीस हज़ार रुपये के अंदर आपको काफ़ी एक अच्छा पैकेज मिल जाता है, फाइव जी फ़ोन है और परफॉर्मेंस की बात करें तो वो भी काफ़ी एक अच्छी मिलने वाली है आपको इस वाले फ़ोन में। तो ये डेफिनेटली से आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और डिज़ाइन वगैरह भी इसका बहुत सही है, लेकिन पॉलीकार्बोनेट आपको दोनों में ही सैमसंग एफ एफ सिक्सटी टू में और इसमें भी, तो ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन ओवरऑल मैं कहना चाहूँगा आपको रियलमी का काफ़ी अच्छा एक फ़ोन मिल रहा है ये वाला बीस हज़ार रुपये के अंदर, जो कि फाइव जी फ़ोन भी आता है। अब दोस्तों नेक्स्ट जो बात करें वो भी रियलमी की तरफ से ही ऑफरिंग है, लेकिन ये वाला फ़ोन थोड़ा सा पुराना है। ये वाला फ़ोन आपको पिछले साल का फ़ोन है जो कि शुरू में लॉन्च हुआ था फरवरी में। अब आप समझ ही गए होंगे मैं क्या बात कर रहा हूँ रियलमी एक्स फिफ्टी प्रो की, जो कि इंडिया का पहला फाइव जी स्मार्टफोन बना था और बहुत ज़्यादा एक अच्छे प्राइस पे आपको ये फ़ोन मिल रहा है। अब आप सोच रहे हो कि ये इतना पुराना फ़ोन क्यों मेरे को रिकमेंड कर रहा है, लेकिन मैं इसलिए रिकमेंड कर रहा हूँ दोस्तों, इसका जो प्राइस है अभी फ्लिपकार्ट पे जो करंटली चल रहा है पच्चीस हज़ार रुपये चल रहा है eight G B one twenty eight G B वाले वेरिएंट का, और वहाँ पे दोस्तों एडिशनली डिस्काउंट ऑफर्स आपको और मिल जाएंगे। अब यहाँ पे पच्चीस हज़ार रुपये के अंदर आपको ये वाला फ़ोन मिल रहा है जिसमें स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव का गेमिंग प्रोसेसर लगा हुआ है, जो कि फ्लैगशिप प्रोसेसर था पिछले साल का, जो कि डुअल फाइव जी मोड के साथ आता है, मतलब दोनों ही सिम फाइव जी सपोर्ट करती है। यहाँ पे आपको सिक्स पॉइंट फोर फोर इंचेस की full H D plus ninety hertz की डिस्प्ले मिल जाती है, साथ ही साथ एंड्रॉइड इलेवन का अपडेट भी मिल चुका है शायद इसमें, और सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का यहाँ पे क्वाड कैमरा मिल जाता है बैक में, और बत्तीस मेगा पिक्सल की सेल्फी भी है, लेकिन एट मेगा पिक्सल की अल्ट्रा वाइड सेल्फी भी दी गई है, मतलब यहाँ पे दो कैमरा दिए गए हैं फ्रंट में भी। यहाँ पे तो बैटरी जो है दोस्तों थोड़ी सी छोटी है बयालीस सौ एम एच की, लेकिन वहाँ पे चार्जिंग बहुत ज़्यादा फास्ट मिल जाती है आपको 65 वोट की चार्जिंग के साथ। तो काफ़ी मैं कहना चाहूँगा बहुत सही एक अच्छी ऑफरिंग मेरे को लगी और मैंने काफ़ी अच्छा लगा मुझे ये वाला ऑफ़र, बहुत ज़्यादा पसंद आया है। पच्चीस हज़ार रुपये के अंदर आपको ये वाला फ़ोन मिल रहा है, तो डेफिनेटली चाहिए मैं आपको रेकमेंड कर सकता हूँ बाय करने के लिए। पुराना है तो क्या हुआ, लेकिन यहाँ पे आपको जो परफॉर्मेंस मिलने वाली है, जो अच्छा फील आने वाला है, प्रीमियम फ़ोन है, बैक में भी ग्लास है, फ्रंट में भी गोरिल्ला ग्लास फाइव लगा हुआ है दोनों में, तो काफ़ी एक अच्छी आपको एक्सपीरियंस मिलने वाला है इस वाले फ़ोन में। अब एक और दोस्तों फ़ोन आ जाता है, वो आ जाता है सैमसंग की तरफ से। तो आप सोच रहे होगे सैमसंग और रियलमी में ही निकल जाएगा ये तो, लेकिन हाँ यहाँ पे जब मेरे को जो ऑफरिंग अच्छी लग रही है जिस कंपनी की तरफ से, वही मैं आपको बता रहा हूँ। अभी जितना भी मैंने देखा है, जितने ये फ़ोन से इस वाले प्राइस ब्रैकेट में, तो उसके हिसाब से मुझे आपको बताना पड़ रहा है ये सब चीज़ें। लेकिन सैमसंग का ए फिफ्टी टू आ जाता है यहाँ पे, जो कि छब्बीस हज़ार का है, लेकिन डिस्काउंट वगैरह लगाने के साथ चौबीस पच्चीस हज़ार के आसपास आपको मिल जाएगा। यहाँ पे आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की full H D plus super AMOLED display मिल जाती है, नाइन्टी हर्ट्ज वाली। यहाँ पे भी एंड्रॉइड इलेवन मिल जाता है, सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप मिल जाता है, बत्तीस मेगा पिक्सल की सेल्फी यहाँ पे मिल जाती है। यहाँ पे दोस्तों एक एडिशनल चीज़ ये है, I P sixty seven rating मिल जाती है आपको, मतलब वाटर प्रूफ बन जाता है ये फ़ोन उससे, और किस हद तक पानी झेल सकता है ये वाला फ़ोन। और यहाँ पे दोस्तों Snapdragon 720G processor मिलता है, जो कि मिड रेंज प्रोसेसर है, लेकिन इस वाले फ़ोन में सैमसंग ने दिया है। अगर आपको सैमसंग का फ़ोन चाहिए कोई अच्छा और ए सीरीज़ का, तो ये वाला ही अभी फ़ोन है, पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास जो आ रहा है। पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी है, पच्चीस वोट की फास्ट चार्जिंग के साथ। और यहाँ पे एंड्रॉइड इलेवन तो मिलता ही out of the box, one U I three point one मिलता है और नॉक्स सिक्योरिटी का फुल वर्जन तो मिलता ही है ए सीरीज़ में, जैसा कि हमें पता है। तो ये है दोस्तों सैमसंग ए फिफ्टी टू। आपको लग रहा होगा कि ये तो प्रोसेसर तो इसमें बहुत नीचे वाला दिया गया या फिर ऐसा कुछ, तो प्रोसेसर मेरे को भी लगता है कि कम है, लेकिन जो सैमसंग यूज़र्स है अगर उन्हें प्रोसेसर से मतलब नहीं है, कई ऑडियंस ऐसी होती है जिसको प्रोसेसर से ज़्यादा मतलब नहीं होता, लेकिन उसको ओवरऑल अच्छा फ़ोन चाहिए होता है, एक काफ़ी अच्छा स्टडी फ़ोन चाहिए होता है, तो ये वाला इसलिए मैंने रेकमेंड करा है उन लोगों के लिए। बाकी दोस्तों ये जब जितने ही फ़ोन बताए मैंने, ये काफ़ी अच्छे रहेंगे आपके लिए अगर आप आज के टाइम में परचेज़ करते हैं बीस से पच्चीस हज़ार के अराउंड, अगर आपको इसी में लेने हैं। लेकिन अब बात कर लेते हैं थोड़े अपकमिंग लॉन्चेस की। तो यहाँ पे अपकमिंग लॉन्चेस बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाले हैं दोस्तों, रियलमी की तरफ से, पोको की तरफ से, और काफ़ी अच्छे अच्छे फ़ोन हमें देखने को मिलने वाले हैं नेक्स्ट मंथ। इस मंथ तो नहीं आएंगे क्योंकि कंपनीज ने ऑलरेडी कह दिया कि मई के महीने में वो कोई भी फ़ोन लॉन्च नहीं करेंगे कोरोना की वजह से। लेकिन यहाँ पे दोस्तों आपको नेक्स्ट मंथ जो मिलने वाला है रियलमी की तरफ से, जो काफ़ी ज़्यादा हाइप्ड फ़ोन है, रियलमी एक्स सेवन मैक्स, जो कि रियलमी जी टी नियो का ही रीब्रांड होगा। यहाँ पे एक्स सेवन मैक्स के नाम से आएगा। डायमेंसिटी ट्वेल्व हंड्रेड वाला प्रोसेसर है वहाँ पे दोस्तों। वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ की यहाँ पे एमोलेड डिस्प्ले दी गई है उस वाले फ़ोन में, और बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग प्राइस पे आने वाला है वो। पच्चीस हज़ार के नीचे ही आएगा वो भी, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों चाइना में जो उसकी प्राइस गई थी वो बीस हज़ार के अराउंड गई थी स्टार्टिंग प्राइस, जो अगर कन्वर्ट करके देखें। लेकिन यहाँ पे इंडिया में टैक्सेस वगैरह जोड़ के भी देखें तो तेईस हज़ार के आसपास बन सकता है। तेईस हज़ार के आसपास मैं मान मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि तेईस या चौबीस हज़ार के आसपास ये फ़ोन इंडिया में आ सकता है। तो हाँ, पच्चीस हज़ार के अंदर आएगा ये वाला फ़ोन, काफ़ी एक अच्छा फ़ोन होने वाला है। और नेक्स्ट फ़ोन की बात करें तो पोको की तरफ से एक फ़ोन कहा जा रहा है कि मतलब मिस्टीरियस सा बन गया ये फ़ोन, जो चाइना में अभी गया था Redmi K forty gaming enhanced edition. तो वो वाला फ़ोन जो है दोस्तों चाइना में गया था, ट्रिगर्स है उसमें और बहुत ज़्यादा अच्छा इंटरेस्टिंग फ़ोन है। और उसकी प्राइस दोस्तों कन्वर्ट कर बताऊँ तो बाईस हज़ार के आसपास स्टार्टिंग थी इंडियन करेंसी में। लेकिन अगर मैं आपको इंडिया की बात करूँ तो यहाँ पे पच्चीस हज़ार के आसपास से स्टार्टिंग हो सकती है। ये Poco F three G T के नाम से कहा जा रहा है कि इंडिया में ये फ़ोन आ सकता है। तो देखते हैं दोस्तों, ये दो फ़ोन्स काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाले हैं। डायमेंसिटी ट्वेल्व हंड्रेड होगा दोनों में ही, लेकिन पोको वाला अगर ट्रिगर्स के साथ आता है, कहा जा रहा है कि ट्रिगर्स यहाँ पे इंडिया में नहीं आएंगे, तो उस फ़ोन का एक मेन पॉइंट ही था ट्रिगर्स के साथ। अगर ट्रिगर नहीं आएंगे तो फ़ायदा मुझे नहीं लगता मज़ा आएगा मुझे।
वरना मैं उसको ज़रूर लूँगा अगर ट्रिगर्स के साथ ज़रूर आता है वो। तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग फ़ोन्स होंगे वो दोनों भी देखने वाली बात है। बस यही था दोस्तों इस वीडियो मुझे उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब भी आप कर लीजिएगा अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। और वीडियो अच्छी लगी कैसी लगी आप कमेंट करके बताना ज़रूर से, एंड सब्सक्राइब अगर कर लिया है तो बेल आइकन दबाना मत भूलना नोटिफिकेशंस के लिए हमारी लेटेस्ट वीडियोस की। साथ ही साथ दोस्तों नया गेमिंग चैनल स्टार्ट कर लिया हमने, तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जाइए सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट दिखाइए वहाँ पे भी, और बढ़िया बढ़िया लाइव स्ट्रीम्स और गेमिंग क्लिप्स आपके लिए वहाँ पे अपलोड होती रहेगी अब से। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में, टिल then bye bye.